जय सिया राम। भगवान की भक्ति के लिए किसी भी युग में कोई भी भगवान के नाम को छोड़कर अन्य सुगम सागम नहीं, सुगम जो साधन कोई भी नहीं है किसी भी युग में। और कलयुग में, कलिकाल में तो विशेष रूप से कोई अन्य साधन है ही नहीं। नहीं कलि कर्म न भगति विवेकु, राम नाम अवलंबन एकु। कलिकाल में तो सब कुछ शून्य हो चुका है। लेकिन जहाँ जब हम बात भक्ति की करते हैं तो सबसे पहले ये समझने की बात है कि भक्ति कहते किसे हैं। भक्ति कहने में जितनी सहज है, करने में उतनी सहज नहीं है, करने में उतनी ही कठिन है। कठिन तब नहीं है जब केवल भक्ति का आडंबर करना हो। यदि वास्तविक भक्ति करनी हो तो वास्तविक भक्ति सुगम नहीं है। भक्ति दिखाने की चीज नहीं है, ये हमारा गुप्त धन है। और भक्ति का स्वरूप जितना गुप्त रहता है उतना ही उसे अधिक मूल्यवान समझा जाता है। भक्ति का तत्व समझना बड़ा ही कठिन है। लेकिन भक्ति का तत्व चाहे जितना भी कठिन क्यों ना हो, उन भक्तों को इसको समझने में बिल्कुल भी श्रम नहीं करना पड़ता जो उस भगवान के एकमात्र शरण में जाते हैं। जो भक्त अनन्य शरणागत हो जाता है उसे भक्ति का तत्व भगवान स्वयं समझा देते हैं। एक बार भी, एक बार भी जो सच्चे हृदय से भगवान के शरण हो जाता है, भगवान उसे अभय कर देते हैं। यह, यह उनका व्रत है। वाल्मीकि रामायण में देखिए राम जी क्या कहते हैं, सकृदेव प्रपन्नाय त्वास्मीति चायाचते अभयम सर्वभूतेभ्यो ददार ये तद व्रतम मम। अभयम सर्वभूतेभ्यो, वो सबसे अभय हो गया। तो भगवान की शरणागति सबसे बढ़िया साधन है, लेकिन शर्त एक ही है कि उसमें अनन्यता होनी चाहिए। सुन मन धर सब तज भज मोही। विभीषण जी देखिए, विभीषण जी कितने आतुर हो गए थे ना। विभीषण जी अत्यंत आतुर भाव से परेशान होकर, है ना, एकमात्र श्री राम जी के ही आश्रय में ही कि हाँ राम जी के आश्रय में ही मेरी रक्षा होगी, ये सोचकर राम जी के शरण में आए। शंकर जी के पास तो नहीं गए थे ना, केवल राम जी के शरण में आए। और राम जी ने क्या किया, उसी क्षण उनको स्वीकार कर लिया। सन्मुख हो ही जीव ही जब ही जन्म कोटि अघनासी तभी, उसी क्षण स्वीकार कर लिया था ना।
भगवान की शरणागति का, भगवान में अनन्य प्रेम का बहुत ही साधारण स्वरूप है। और स्वरूप यह है कि एक भगवान के सिवा, एक भगवान के सिवा अन्य किसी में किसी समय भी आसक्ति नहीं होनी चाहिए। प्रेम की मगनता में भगवान के सिवा अन्य किसी का ज्ञान ना रहे। अन्य किसी के ज्ञान से आप अर्थ समझ ही रहे होंगे और नहीं भी समझ रहे तो थोड़ा सा छोटे से मैं देखिए मैं आपको बताता हूँ संक्षेप में। यहाँ पे आशा इतना है, अन्य किसी का भी ज्ञान ना रहे भगवान के प्रेम में, अर्थात शरणागति का विशुद्ध रूप। वो क्या? जो हो रहा है आपकी कृपा है, जो होगा आपकी कृपा से होगा, जैसा हुआ है आपकी कृपा से हुआ है, और जो कुछ भी हो रहा है होगा, ये जो हो चुका है वो सब कुछ मेरे ही आत्म कल्याण के लिए ही आप कर रहे हैं। ऐसा भगवान में विश्वास रख के एकमात्र उनके प्रेम में ही मग्न हो जाना, अन्य किसी का ज्ञान ना रहे। कहां कहां क्या हो रहा है, जहां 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 भी हमारा मन जाए वहीं पे भगवान दृष्टि गोचर होने चाहिए, वहीं पे भगवान का दर्शन होना चाहिए। इस प्रकार से होते होते जब अभ्यास बढ़ जाएगा, जब अभ्यास बढ़ जाएगा तो हमें जो अपनी स्मृति रहती है उसकी तो विस्मृति हो जाएगी और केवल एक भगवान ही रह जाएंगे। स्वयं के अस्तित्व को हम भूल जाएंगे और केवल भगवान का ही अस्तित्व शेष रह जाएगा। यही विशुद्ध और अनन्य प्रेम है। प्रेम के लिए जैसे प्रेम के स्वरूप की बात यहां पे आ रही है, तो प्रेम भगवान से क्यों किया जाता है, शरणागति क्यों की जाती है, समर्पण क्यों होता है? किसी सांसारिक मनोकामना के लिए नहीं, अपने घर, मकान, दुकान, बिजनेस, व्यापार, पढ़ाई लिखाई, शादी विवाह, इन सब के लिए नहीं। भगवान से प्रेम किया जाए तो केवल प्रेम के लिए ही किया जाना चाहिए, इसका अन्य कोई कारण ना रहे। मान, बड़ाई, प्रतिष्ठा इस लोक में, परलोक में, किसी भी पदार्थ की, किसी भी पदार्थ की इच्छा की हल्की सी भी सुगंध वो साधक के मन में नहीं रहनी चाहिए। सुगंध कहें या फिर गंध कह सकते हैं, वो साधक के मन में नहीं रहनी चाहिए। यहां तक कि यदि उसको त्रिलोकी का राज भी मिल रहा हो तो उस त्रिलोकी के राज के मिलने पर भी उसका मन में लालच नहीं आना चाहिए कि मुझे भगवान के प्रेम के बदले में त्रिलोकी का राज मिल जाएगा। नहीं, और तो और स्वयं भगवान प्रसन्न हो जाएँ और प्रसन्न होने के बाद भी भगवान कहें कि ठीक है, तुम्हारे जीवन में भोग पदार्थों की कमी है, दरिद्रता ज़्यादा है, हम नहीं चाहते तुम इस प्रकार से रहो, लो थोड़ा सा सुख ले लो, थोड़ा सा भोग पदार्थ ले लो, बढ़िया से तुम्हारा मकान बना देते हैं, अच्छे से तुम्हें धन संपत्ति दे देते हैं, आराम से रहो। यदि भगवान भी आग्रह करें तो भी स्वीकार नहीं करना है। और इस बात के लिए यदि भगवान क्या है, नहीं मानना हमारी बात, चलो छोड़ो, अब हम तुमसे नहीं मिलेंगे, अब हमारा तुम्हारा प्रेम नहीं। अगर इस बात के लिए भगवान भी दुष्ट हो जाएँ तो कोई बात नहीं, परवाह नहीं करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि उसमें हमारा स्वार्थ है ना। जहाँ अपनी स्वार्थ की बात आ जाए वहाँ तो उन बातों से घृणा हो जानी चाहिए। भगवान की ओर से भी विषयों का प्रलोभन मिला नहीं था क्या? जब राम जी काकभूषणी जी को दर्शन देते हैं तो काकभूषणी जी से कहते हैं ना, सुख ले लो, संपत्ति ले लो, ऐश्वर्य ले लो, वैभव ले लो, रिद्धि सिद्धि सब चीज देने के लिए कहते हैं ना। काकभूषणी जी क्या कहते हैं? हमें चाहिए नहीं, हम ये सब नहीं चाहिए। और फिर भी यदि भगवान की ओर से भगवान भी विषयों का प्रलोभन लेने के लिए आ जाएँ कि भाई हमारी तस्वीर ले लो, तो मन में ये भाव होना चाहिए कि हो ना हो अवश्य ही मेरे प्रेम में ही कोई खोट है, मेरे प्रेम में ही कोई दोष है, मेरा प्रेम सच्चा नहीं है, शुद्ध नहीं है, मेरा भाव शुद्ध नहीं है, इसलिए तो भगवान मेरे प्रेम को ठुकरा रहे हैं, मेरे प्रेम को स्वीकार न करके मुझे भोग पदार्थ प्रदान कर रहे हैं। ये बात मन में आनी चाहिए, सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए कि भगवान जब तक मुझे विभिन्न प्रकार के विषयों का प्रलोभन दे रहे हैं, मुझे ललचा रहे हैं, तो वो मेरी परीक्षा ले रहे हैं। हो ना हो अभी भी मुझमें विषयों के प्रति, प्रति आसक्ति है, अभी भी विषयों के प्रति आसक्ति, विषयों के प्रति लालच, लोभ भरा हुआ है। अगर मेरा प्रेम सच्चा होता, अगर मेरे प्रेम में भगवान के लिए, मेरे हृदय में भगवान के लिए सच्चा प्रेम होता, तो एक भगवान को छोड़कर क्या मैं उनके मुख से कोई दूसरी बात सुन सकता था? नहीं सुन सकता था ना। मैं विषयों को देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ, सहन कर रहा हूँ, इससे सिद्ध हो रहा है कि मैं वास्तव में सच्चे प्रेम का अधिकारी नहीं हूँ। तभी तो भगवान मुझे लोभ दिखा रहे हैं, तभी तो मुझे लालच दे रहे हैं।
उत्तम प्रतिबद्धता की परिभाषा दी गई है रामचरितमानस से। उत्तम के बस अस मन माही, सपने हु आन पुरुष जग नाही। कि स्वप्न में कोई दूसरा पुरुष नहीं होता। उसी प्रकार जहाँ उत्तम भक्ति है, जहाँ उत्तम प्रेम है, वहाँ भगवान को छोड़कर भी कोई दूसरा विषय वासना नहीं हो सकती। भक्तों को तो भक्त तो ये सोचता है कि भगवान मुझसे विषयों के सुख की बात कर रहे हैं, ये सुनते ही मेरी मृत्यु क्यों नहीं हो गई? क्या ये सुनने के लिए मैंने इनसे प्रेम किया था? क्या ये सुनने के लिए मैंने शरण ली थी? ऐसा विशुद्ध प्रेम होने पर जो आनंद होता है ना, उसकी महिमा वो कहीं नहीं जा सकती। ऐसे प्रेम का महत्व तो वास्तव में कोई भगवान का अनन्य प्रेमी ही समझ सकता है। प्रेम की देखिए तीन स्थितियाँ होती हैं। हमारी कौन सी स्थिति है ये आप सुन लीजिए, उसके बाद स्वयं ही अपना आकलन करें तो अच्छा होगा। प्रेम की तीन संज्ञाएँ हैं, तीन स्थिति हैं। एक है गौड़, फिर है मुख्य और तीसरी है अनन्य। जैसे जब बछड़ा होता है ना, नन्ना बछड़ा, उसको छोड़कर जब गाय वन में चलने चली जाती है, वहाँ घास चलती है, ठीक है, तो उस गाय का प्रेम जो घास में है ना, वो गौड़ है। जो बछड़े में है वो मुख्य है, और जो अपने जीवन में है वो अनन्य है। बछड़े के लिए वो घास का और जीवन के लिए वो बछड़े का भी त्याग कर सकती है, ठीक है, बछड़े के लिए वो घास का त्याग कर देगी, और जब जीवन की बात आ जाएगी तो वो बछड़े का भी त्याग कर सकती है। इसी प्रकार जो उत्तम साधक हैं, जो उत्तम भक्त हैं, वो संसार का कार्य करते हुए भी अनन्य भाव से भगवान का चिंतन किया करते हैं। जो साधारण भक्त भगवान के प्रेमी हैं, वो अपना मन भगवान में लगाने की कोशिश, भगवान में लगाने का प्रयास करते हैं, लेकिन अभ्यास कहें या आसक्ति कहें, भजन ध्यान करते समय उनका मन फिर भी विषयों में चला ही जाता है, फिर भी विषयों में चला जाता है। लेकिन जिनका भगवान में प्रेम मुख्य है, जो भगवान के प्रेम को ही सर्वोपरि समझते हैं, वो हर समय भगवान को स्मरण रखते हुए सारा कार्य करते हैं। और जिनका भगवान में अनन्य प्रेम हो जाता है, उनको तो समस्त चराचर विश्व एक भगवान के सदृश ही दिखाई देता है। कैसे? सिया राम मैं सब जग जानी, करहूं प्रणाम जोरी जुग पानी। ऐसे जो महात्मा हैं, ऐसे भक्त हैं, ऐसे प्रेमी हैं, वो दुर्लभ हैं।
इस प्रकार के जो अनन्य प्रेमी हैं, वो प्रेम में इतने गहरे डूब जाते हैं कि वो समाज की दृष्टि में पागल से दिखाई देते हैं। कई भक्तों की स्थिति होती है ऐसी। किसी की बालक के समान चेष्टा दिखाई देती है, उनके सांसारिक काल छूट जाते हैं। तो कई ऐसी अभ्यास, ऐसी प्रकृति के भी प्रेमी पुरुष होते हैं जो भगवान के प्रेम में निमग्न हो जाते हैं और भरत जी की भांति या हनुमान जी की भांति सदा ही राम जी के कार्य करने को तत्पर रहते हैं। सबका अपना अपना भाव है। और ऐसे भक्तों के जब द्वारा जब कार्य होते हैं तो वो सदा संसार के कल्याण के लिए ही होते हैं। ऐसे जो भक्त हैं, ऐसे प्रेमी हैं, ये ना ही तो एक क्षण के लिए भगवान को भुला सकते हैं और ना ही भगवान एक क्षण के लिए कभी उन्हें भूल सकते हैं। भगवान ने कहा भी है, यो माम पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्याहं न प्रणश्यामि सा च मे न प्रणश्यति। जो सर्वत्र मुझे, मुझे देखता है, जो सर्वत्र मेरा अनुभव करता है, मैं भी सदा उसी प्रकार से उसका चिंतन करता हूं। तो सबका यदि पूरे प्रकरण का यदि सार देखा जाए तो भगवान के प्रति भक्त का जो अनन्य प्रेम है, भगवान के प्रति भक्त का जो अनन्य प्रेम है, वो ही वास्तविक भक्ति का स्वरूप है।